आज की थीम है Japa Talks की कि कभी-कभी साधक निरुत्साहित हो सकता है और वो सोचेगा कि मैं तो इतना पतित हूँ कि कृष्ण भी मेरा उद्धार नहीं कर सकते, मैं तो बहुत पापी हूँ, ऐसा ऐसा। तो इसके संबंध में Vishnu puran से एक बहुत सुंदर श्लोक आपके सामने है। नाम्नो हि यावती शक्ति पाप निर्हरणे हरेः तावत् कर्तुम न शक्नोति पातकम पातकी नरः। बड़ा अद्भुत श्लोक है, <laughs> बहुत डेंजरस श्लोक है। नामनो ही यावती शक्ति, निश्चित ही, निश्चित ही मतलब निश्चित ही, एक नाम में जितनी, यावती मतलब यावत मतलब जितनी, जितनी शक्ति होती है, किस संबंध में? पाप निर्हरणे, पाप निर्हरण, पाप को ध्वंस करने में जितनी शक्ति भगवान के नाम की होती है। कौन से भगवान? हरे। भगवान हरि के नाम में, एक नाम में जितनी शक्ति पाप नाश करने की होती है, तावत कर तुम न शक्नोति, उतना पाप करने की शक्ति पातकम, पातम मतलब पाप, पाप होता है, उतना पाप करने की शक्ति पातकी नर, पापी इंसान में होती नहीं है। वो एक ही नाम से अनंत जन्म के सारे पाप ध्वस्त हो जाते हैं। और उदाहरण बड़ा देखिए, फोटो के माध्यम से सुंदर रूप में रखा गया है कि मान लीजिए यहाँ पे दिखा रहे हैं, मान लीजिए खेत में आग लगी है, तो अब इस तरह के सारे खेतों के तृणों को जोड़ दीजिए, पूरे दुनिया के तृण के तृण जोड़ लीजिए, और वो कह दें कि हम अब समुद्र में अपनी अग्नि के द्वारा समुद्र को उबाल देंगे, तो यह संभव है। समझ रहे हैं बात को? दुनिया के सारे तृण मिला दीजिए और वह सारा, सारे तृण जल रहे हैं, पूरी शक्ति से जल रहे हैं, और कहें कि हम समुद्र को उबाल दें, यह संभव है। उसी प्रकार से एक कृष्ण नाम दूरी, सा, सारी दु-, पूरी दुनिया के सारे लोग हर तरह का पाप करें तो भी एक बार कृष्ण के नाम उच्चारण के जो शक्ति है पाप को काटने की, उसका वो मु-, वो है मुकाबला नहीं कर सकते। तो ये समझना चाहिए कि व्यक्ति भगवान का नाम पाप काटने के लिए नहीं करता है, अपितु भगवत प्रेम जागृत करने के लिए करता है। तो ये प्रयास करें कि इस बात को याद रखें किसी भी परिस्थिति में। अच्छा, फिर मान लो भक्त से पाप हो जाए, माया में रह रहा, तब, तब भी उसको भगवान का नाम उच्चारण ही करते रहना चाहिए। श्रीधर स्वामी कहते हैं पाप तो एक नाम से नष्ट हो जाता है, लेकिन हम बारंबार उच्चारण करते हैं ताकि जो बुरी वासनाएं हैं वह नष्ट हो जाएं और भगवान के प्रति प्रेम हमारा जागृत हो जाए। ओके, हरे कृष्णा। तो आप इतने पतित नहीं है कि कृष्ण आपको उठा नहीं सकते, <laughs> ठीक है कि नहीं? इतना आप गिर नहीं सकते कि कृष्ण आपको उठा नहीं सकते, या हम लोग इतना गिर नहीं सकते कि कृष्ण आपको उठा नहीं सकते। We can always turn towards Krishna. दूसरी बात हमारे संबंध में एक और इंपॉर्टेंट है, ये मैं खुल के ही बोल रहा हूं। मान लीजिए कि चार नियम पालन करने में कोई कठिनाई हुई थी कल, तो भी आज फिर से आप भगवान का नाम उच्चारण कर सकते हैं।
समझ पा रहे हैं? सूक्ष्म रूप से, स्थूल रूप से, कुछ भी कुछ भी कठिनाई थी, हमेशा हम कृष्ण की ओर मुड़ सकते हैं। और ऐसा नहीं कृष्ण कहेंगे कि तुम तो पापी थे और इस कारण से तुम, मैं मैं तुमको शरण नहीं दूंगा, इत्यादि इत्यादि। ठीक है? सच्चा भक्त भगवान की शक्ति, भगवान पे आश्रित रहता है, भगवान ही हर प्रकार की कठिनाइयों से उसको मुक्त कर देंगे। हरे कृष्णा। हाँ, एक और बताना भूल गया, हरि मतलब भक्त क्लेश नाशिनः हरि। भगवान अपने भक्तों के क्लेश को नाश करते हैं, इसलिए उनको हरि कहते हैं। तो पाप तो ध्वंस कर ही देंगे। ओके, हरे कृष्णा। यस।